हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग देख रहे हैं माई सीक्वल। और माई सीक्वल के आज के इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं अपडेट। दैट मीन्स टेबल के अंदर में डाटा होगा और उस डाटा में अगर कुछ चेंजेस करना होगा तो हम लोग अपडेट क्या क्यूरी चला के डाटा को चेंजेस करेंगे। तो ये सब के लिए सबसे पहले तो एक टेबल यहाँ क्रिएट करना होगा। तो मैं यहाँ पे एक टेबल क्रिएट कर लेता हूँ। टेबल का नाम मैं हमेशा की तरह स्टूडेंट ही रख रहा हूँ। स्टूडेंट का एक टेबल क्रिएट करता हूँ। यहाँ पे मैं पहला फील्ड आई आई आ, आ, पहला जो फील्ड होगा वो आईडी दे रहा हूँ। उसका डाटा टाइप डाटा टाइप जो होगा वो मैं आईएनटी रख रहा हूँ। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ कि ये नॉट नल होना चाहिए और यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ कि ये ऑटो इंक्रीमेंट होना चाहिए, मतलब अपने से इसका वैल्यू बढ़ेगा। एंड देन नेक्स्ट जो रहेगा वो मैं नेम दे रहा हूँ। नेम ये वेर चार इसका डाटा टाइप होना चाहिए। यहाँ पे मैं इसका लेंथ दे देता हूँ टू फाइव फाइव। उसके बाद फिर यहाँ पे मैं एड्रेस एक फील्ड ले रहा हूँ और इसका मैं वेर चेयर डाटा टाइप ही दे रहा हूँ और साथ ही साथ इसका लेंथ मैं टू फाइव फाइव, ये बाहर हो गया, टू फाइव फाइव दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में आईडी को यहाँ हम लोग प्राइमरी की बना लेते हैं, तो P R I P R I M A R Y primary and then key K E Y key bracket open close and then यहाँ पे मैं लिख दूंगा आईडी और उसके बाद में ब्रैकेट को बंद कर देते हैं और इंटर मारते हैं। तो देखिए हमारा एक टेबल बन गया है। अब टेबल बन गया है तो पहले इसमें हम लोग नॉर्मल डाटा इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो इंसर्ट डाटा इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट का यूज़ करना पड़ता है। इंसर्ट इनटू लिखना होता है और उसके बाद टेबल का नाम, जिस टेबल में हम लोग डाटा इंसर्ट करते हैं, तो कौन सा टेबल में हम लोग डाटा इंसर्ट करने वाले हैं, स्टूडेंट नाम का टेबल में। अब यहाँ पे कौन कौन सा फील्ड में हम लोग डाटा इंसर्ट करने वाले हैं, तो यहाँ पे मैं नेम में करने वाला हूँ और साथ ही साथ एड्रेस में करने वाला हूँ। और आईडी में मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने इसके सीधा सीधा में क्या लिखा है, ऑटो इंक्रीमेंट। दैट मीन्स इसमें ऑटोमेटिक क्या होगा, वन से स्टार्ट होगा आईडी और एक के बाद उसमें वन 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 बढ़ता हुआ जाएगा, प्लस होते हुए जाएगा, मतलब पहले वन फिर टू फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव, इस प्रकार से आईडी लेते हुए जाएगा। ओके, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने नेम और एड्रेस लिखा और उसके बाद यहाँ पे हम लोगों को लिखना होगा वैल्यूज़ और उसके बाद यहाँ पे हम लोग वैल्यूज़ को इंसर्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं मल्टीपल वैल्यू डालने वाला हूँ, जैसे यहाँ मैं नेम दे देता हूँ सचिन एंड देन यहाँ पे एड्रेस में दे देता हूँ B N D M and then फिर यहाँ पे मैं ब्रैकेट ओपन क्लोज और यहाँ पे मैं अनदर नेम दे देता हूँ सानवी और उसके बाद में फिर मैं यहाँ पे कॉमा एंड देन यहाँ पे मैं एड्रेस दे देता हूँ बुलानी।
हम्म। उसके बाद में फिर यहाँ पे और मैं डाटा इंसर्ट कर देता हूँ, bracket open close and then यहाँ पे मैं एक नाम दे देता हूँ आनवी एंड then comma, यहाँ मैं एड्रेस दे देता हूँ आर के एल, ठीक है। अभी तीन डाटा फ़िलहाल मैं इंसर्ट कर रहा हूँ एंड then मैं इंटर मारूंगा तो यहाँ पे देखिए तीन डाटा जो है ये मेरा स्टूडेंट नाम का टेबल में इंसर्ट हो गया है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ डाटा को, select all from and then name table, table name, तो यहाँ पे स्टूडेंट है, मैं लिख देता हूँ स्टूडेंट्स। तो देखिए इस प्रकार से अभी यहाँ पे तीन तो रो है हमारे पास, सचिन, सानवी, आनवी का, है ना, मतलब तीन डाटा मौजूद है इस टेबल में। अभी क्या हुआ कि जैसे मैंने वहाँ पे लिखा है सानवी बुलानी एड्रेस जो है, तो मान लीजिए कि मुझको एड्रेस चेंज करना है, वो बुलानी के जगह मुझको बंडा मुंडा करना है, तो क्या करना होगा, हम लोगों को अपडेट क्यूरी चलाना होगा। तो उसके लिए लिखना होगा हम लोगों को अपडेट एंड then table का नाम, ठीक है, अपडेट then table का नाम, उसके बाद में लिखना होगा सेट। अभी कौन सा फील्ड में सेट करना चाहता हूँ, एड्रेस, तो यहाँ पे हमको लिखना होगा एड्रेस और उसके बाद में इक्वल टू का साइन देना होगा एंड then यहाँ पे जो वैल्यू हम चाहते हैं यहाँ पे अपडेट करवाना, तो यहाँ पे मैं अपडेट करवाना चाहता हूँ बी एन डी एम लिखना चाहता हूँ, मतलब address equal to B N D M होना चाहिए। यहाँ पे क्या है, बुलानी मौजूद है, मगर अभी इसको पता कैसे चलेगा भैया कि कौन सा रो में अपडेट करना है, तो उसके लिए यहाँ पे हम लोग कुछ यूनिक वैल्यू लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ लिख देता हूँ वेर, यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया वेर, एंड वेर के बाद में यहाँ पे मैंने दे दिया ID and then equal to मैंने कहा कि भैया आईडी नंबर का दो जो है उसको ही अपडेट करना है। जैसे मैं ये लिखकर इंटर मारता हूँ तो देखिए यहाँ पे चेंजेस हो गया है। एक बार मैं आपको फिर से यहाँ पे सेलेक्ट क्यूरी चला के वैल्यू शो करवा देता हूँ, select all from and then यहाँ पे लिखना होगा स्टूडेंट्स और इंटर। तो देखिए यहाँ पे, ठीक है, अब यहाँ पे दो बंडा मुंडा हो गया है ना, ओके। अब यहाँ पे मान लीजिए कि मैं मल्टीपल वैल्यूज अगर अपडेट कराना चाहूँ तो मल्टीपल वैल्यूज जो होगा वो ऐसे नहीं अपडेट होता है। मतलब क्या होगा कि कोई एक ही वैल्यू अपडेट होगा। जैसे मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैं अपडेट वाला कमांड लेके आता हूँ और then यहाँ पे क्या होता है कि मैं अगर ये चीज़ नहीं देता, मान लीजिए यहाँ पे वेयर मैं नहीं देता और address equal to B N D M लेके मैं अगर इंटर मार दूँ तो क्या होगा कि सारा का सारा जो रोज़ है सबका address B N D M हो जाएगा। देखिए यहाँ पे मैंने इंटर मारा और उसके बाद मैं फिर से यहाँ पे अगर आपको सेलेक्ट वाला क्यूरी से इसका वैल्यू दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि सारा का सारा फील्ड बी एन डी एम हो जा रहा है। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को अपडेट समझ में आया होगा और अगर अपडेट समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।